नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन जायसवाल एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। सो गाइस, आज के इस वीडियो में रीजनिंग के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और सारे ये जो क्वेश्चन हैं वो आपके सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं और सारे के सारे क्वेश्चन मैं आसान ट्रिक के माध्यम से बताऊँगा। और आपके जो क्वेश्चन हैं ये समझ लीजिए अभी जो आपका पेपर का पैटर्न चल रहा है, अभी आप लोग देख रहे होंगे थोड़े से लेंदी टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। उसके अलावा Reasoning में भी आपके मैथमेटिकल Reasoning ज़्यादा पूछा जा रहा है। तो आज के इस वीडियो में कुछ इसी तरह के क्वेश्चन लाए हैं और उनको बताएंगे कि कैसे आप आसानी से उनको हल कर सकते हैं, जिससे आप किसी भी तरह का एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपको वहाँ पर हेल्प मिले, आपको कुछ ना कुछ सहायता मिले। वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपको पसंद आता है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपको ये वीडियो जो है पसंद आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने यहाँ पर क्या कह रहा है, ध्यान देखिएगा कि सैनिकों को एक पिरामिड के आकार में खड़ा किया जाता है जिसके पहली पंक्ति में केवल एक सैनिक है, अगली पंक्ति में दो सैनिक है, इसी तरह प्रत्येक अगली पंक्ति में एक सैनिक बढ़ जाता है। यदि कुल 11 पंक्तियां हों तो पिरामिड में कुल कितने सैनिक खड़े होंगे? यानी कि आपकी जो पिरामिड बनेगी वो कुछ इस तरह से बनेगी, ऐसे पहले एक सैनिक, फिर दो सैनिक, फिर आपके तीन सैनिक हो जाएंगे, फिर आपके चार सैनिक हो जाएंगे। इसी तरह आपकी टोटल 11 पंक्तियां बननी है। तो यहाँ पर याद रखिएगा, आपको पता है कि पहले पंक्ति में कितने लोग होंगे, एक लोग। दूसरे पंक्ति में कितने सैनिक होंगे, दो सैनिक होंगे। तीसरी पंक्ति में कितने सैनिक होंगे, तीन सैनिक होंगे। इसी तरह लास्ट वाली पंक्ति में कुल कितने सैनिक होंगे, ग्यारह सैनिक होंगे। यानी कि आपको एक से लेकर के ग्यारह तक की संख्याओं का ऐड कर लेना है। तो इसका सिंपल सा फंडा है भाई, एक से लेकर, अगर एक से लेकर एन तक की संख्याओं का योग निकालना है तो क्या होता है भाई, n into n plus one, यानी कि ग्यारह में एक जोड़ दो कितना आ जाएगा आपका बारह, और बटे कर देते हैं हम लोग दो, तो ग्यारह गुणे बारह बटे दो, तो यानी दो छक्का बारह और ग्यारह छक्का कितना आ जाएगा आपका छाछठ आ जाएगा। तो बताइए कितना आसान क्वेश्चन था। ऑप्शन नंबर जो इसका डी है छाछठ, वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन आपके सामने आए तो आपको इसी तरह से इस मेथड का यूज करना है। यहाँ पर फॉर्मूला क्या याद रखिएगा, एक से लेकर एन तक की संख्याओं का योग क्या होता है, n n plus one divide by two. N क्या होता है, जो आखिरी में संख्या है, आखिरी में कितनी संख्या है भाई, ग्यारह है। आखिरी में सौ होता तो सौ गुणे एक सौ एक बटे दो हो जाता। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया और ये फॉर्मूला भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न यहाँ पर क्या कह रहा है कि किसी परिवार में गृह स्वामी, उसकी पत्नी, चार बेटे और उनकी पत्नियां हैं। यानी कि किसी परिवार में गृह स्वामी है, उसकी पत्नी है, उनके चार बेटे हैं, उनकी चारों बेटों की पत्नियां हैं। प्रत्येक पुत्र के परिवार में एक बेटी और चार बेटे हैं, तो परिवार में पुरुष सदस्यों की संख्या कितनी होगी? तो भाई सिंपल सा फंडा, इस क्वेश्चन को कैसे लगाएंगे, जो कह रहा है आप वही करते चले जाओ। परिवार में अगर हमको क्या निकालना, पुरुष सदस्यों की संख्या निकालनी। एक तो गृह स्वामी हो गया, एक आपको वो हो गया, इसके अलावा चार बेटे हैं तो प्लस हमने चार कर दिया। अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि प्रत्येक पुत्र परिवार में, प्रत्येक पुत्र के परिवार में एक बेटी और चार बेटे हैं, यानी कि एक बेटे एक प्रत्येक पुत्र के परिवार में एक बेटी है तो बेटी से तो हमको मतलब नहीं है, लेकिन कितने बेटे हैं? चार बेटे हैं, यानी कि एक बेटे का चार बेटा तो चार बेटों के कितने हो जाएंगे? चार गुणे चार बेटे हो जाएंगे। तो ये पुरुषों की संख्या आ गई। तो एक प्लस चार प्लस चार चौका कितना हो जाएगा? सोलह। तो सोलह चार बीस एक इक्कीस आ जाएगा। तो टोटल परिवार में पुरुषों की सदस्य, पुरुष सदस्यों की संख्या कितनी आ जाएगी? इक्कीस आ जाएगी। तो बताइए कितना आसान था, यहाँ पर जो कह रहा था वही किया हमने। गृहस्वामी, गृहस्वामी आपका पति यानी कि एक पुरुष हो गया, उसके अलावा चार बेटे और चारों बेटों के चार चार बेटे यानी कि चार गुणे हमने चार कर दिया। तो यहाँ पर इसका आंसर जो है आपके सामने निकल करके आ गया। इसी तरह दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, पांच टीम है, प्रत्येक टीम को बाकी टीमों से खेलना है, कुल कितने मैच होंगे। देखिए इस तरह के क्वेश्चन, इससे इसके अलावा हाथ मिलाने वाले क्वेश्चन, बहुत सारे इस तरह के क्वेश्चन आपके पेपर में आते रहते हैं। तो यहाँ पर हमेशा याद रखिएगा इस तरह का, जैसे आप लोग अगर कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति के साथ हाथ मिलाता है तो भाई अकेला हाथ तो मिलाएगा नहीं, या कोई व्यक्ति कोई टीम किसी टीम के साथ खेलता है तो अकेला तो खेलेगा नहीं, यानी कि एक मैच खेलने के लिए कम से कम दो टीमें होनी चाहिए। तो इसीलिए जब भी पाँच टीम कहा गया है तो पांच टीमों द्वारा खेले गए कुल मैच, सिंपल सा फंडा सूत्र लगाइएगा, N N minus one divide by two. यानी कि अगर इस तरह से क्वेश्चन आ जाए आपके सामने, हाथ मिलाने वाले क्वेश्चन या एक टीम दूसरे टीम के साथ खेल रहा है, तो इस तरह से क्वेश्चन आ जाए तो आपको एक ही फॉर्मूला का यूज करना है, N N minus one divide by two. यानी कि कितने टीमें हैं, पांच टीमें हैं, तो पाँच गुणे पाँच में से एक घटाओ कितना आ जाएगा, चार डिवाइड बाई आपका टू, तो दो दूनी चार और दो पंचे कितना आ जाएगा आपका दस। तो भाई पांच टीम अगर प्रत्येक टीम को बाकी टीमों के साथ खेलना है तो कुल कितने मैच खेलेंगे, दस। इसी तरह यहाँ पर अगर मान लीजिए दस टीम होती तो दस गुणे दस में से एक गया नौ, बटे कर देते दो, दो पंचे दस, पाँच नौ पैंतालीस आता। यहाँ पर दस टीम के स्थान पर अगर क्वेश्चन बोला गया होता दस व्यक्ति हैं और दस व्यक्तियों को प्रत्येक दस व्यक्ति हैं यानी कि दस व्यक्ति है और सब प्रत्येक व्यक्ति को प्रत्येक व्यक्ति के साथ हाथ मिलाना है, अगर इस तरह से क्वेश्चन आता है तो वही सेम चीज़ आपका यही वाला फॉर्मूला लगाओगे तभी आपका फोर्टी फाइव ही आंसर आएगा। तो जब भी हाथ मिलाने वाले क्वेश्चन या इस तरह क्वेश्चन आए तो आपको यही तरीका लगाना है, N N minus one divide by two, बहुत ही सिंपल सा तरीका होता है। समझ में आ गया ना। आप इसको सेकेंड मेथड से भी थर्ड मेथड से भी बहुत सारे आपको लोग मिलेंगे, बहुत सारे मेथड मिलेंगे, बट सबसे सरल मेथड आपका यही है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, चार बजकर छप्पन मिनट दोपहर, अपहार मतलब होता है कि दोपहर के बाद यानी कि शाम के लेकर के पाँच बजकर बत्तीस मिनट शाम के बीच एक घंटे का कितना अंश व्यतीत होता है। अब एक बात बताओ, एक घंटे में कितने अंश बनते हैं, याद रखिएगा एक घंटे में साठ मिनट। और यहाँ पर अगर बात करते हैं साठ मिनट तो यहाँ पर देखो चार छप्पन से पाँच बत्तीस तक जाओ भाई, चार छप्पन यानी कि अगर देखा जाए तो अगर पाँच बजने में कितना मिनट बाकी है, चार मिनट इधर, इसके अलावा यहाँ पर चार मिनट इधर हो गया और इधर पाँच बत्तीस तक जा रहे हैं यानी कि बत्तीस मिनट इधर, तो बत्तीस मिनट और प्लस चार मिनट यानी कि चार बजकर छप्पन मिनट से लेकर के पाँच और बत्तीस मिनट के बीच में टोटल कितने मिनट हो जाएंगे, छत्तीस मिनट हो जाएंगे। ये चीज़ क्लियर है। अब देखिए हमसे कह रहा है कि यहाँ पर कुल हमें अंश निकालना। अब एक बात बताओ, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं? एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, एक घंटे में साठ मिनट होते हैं। तो अगर यहाँ पर निकाला जाए कितना मिनट, अब छत, अब देखिए यहाँ पर छत्तीस ही मिनट लेना है, यानी कि अगर हम लोग निकालें कितने भाग हम लोग का अंश निकालना है तो छत्तीस बटे कितना हो जाएगा आपका, साठ हो जाएगा। ये चीज़ क्लियर है। तो एक घंटे का भाग कितना आ जाएगा, ऐसे लिख सकते हो एक घंटे का भाग, तो एक घंटे का भाग कितना आ जाएगा भाई, छत्तीस बटे हमने साठ क्यों किया, क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होते हैं और छत्तीस मिनट का हमको निकालना है, तो कितना आ जाएगा भाई, तीन बटे पाँच आ जाएगा। तो वही पूछ रहा है एक घंटे का कितना अंश व्यतीत होता है, तो तीन बटे पाँच अंश जो है व्यतीत होता है। तो अगर आपके सामने इस तरह क्वेश्चन आएगा, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन क्या होते हैं ना कि आपके सामने कई बार पहली बार आपको देखने को मिलते हैं, तो पहली बार होते बहुत आसान है, लेकिन अगर आपके सामने कोई चीज़ पहली बार आती है तो आपके लिए कठिन हो जाता है। तो इसीलिए मैं आपके सामने कुछ इस तरह के क्वेश्चन कर रहा हूँ जो आपके प्रीवियस ईयर में कई बार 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 लगातार पूछे गए हैं और आ जाते हैं बीच बीच में, आप लोग उनको छोड़ दो, सोचते हो यार एक क्वेश्चन आ गया क्या इनमें कहीं गलत ना हो जाए, इसे छोड़ के चले आते हो। तो ऐसा नहीं करना आपको, क्योंकि अगर आप मैं इस वीडियो को देख रहे हैं और इस तरह के लगातार मैं वीडियो आपको दे रहा हूँ तो आपको ये गलती तो बिल्कुल करनी नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, एक परिवार में तीन विवाहित पुत्र हैं और दो अविवाहित पुत्रियाँ हैं और माता पिता के ये साथ रहती हैं और प्रत्येक पुत्र के दो पुत्रियाँ और एक पुत्र है, परिवार में कितनी महिला सदस्य है। तो भाई अभी मैंने इस तरह का एक क्वेश्चन करवाया था, तो ये क्वेश्चन मैं आपको सबके लिए, आप सबके हाथों में छोड़ देता हूँ। ये सब क्वेश्चन आपका क्या है, होमवर्क है। अगर नहीं आएगा तो आप कमेंट करके बताइएगा, मैं अगले वीडियो में इसका आंसर जो है जरूर दूंगा। अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से क्या कह रहा है, एक विद्यार्थी सही सवालों की तुलना में दोगुने गलत करता है। ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक विद्यार्थी सही सवालों की तुलना में दो गुने गलत करता है, यदि उसने कुल 48 सवाल किए तो कितने सही हल किए। ध्यान से देखिएगा, सही सवालों की तुलना में दो गुने गलत कर रहा है, यानी कि जितने सही सवाल करेगा उससे दो गुना गलत कर देगा, यानी कि उसने कुल कितने सवाल किए हैं, 48 सवाल किए हैं। तो हम एक चीज़ कह सकते हैं कि सही सवाल मान लेते हैं यक्स, तो दो गलत कितना करेगा, टू एक्स करेगा। तो ये सही सवाल ये गलत सवाल, ये दोनों सवाल मिलकर के अड़तालीस सवाल के बराबर आ रहा है ना, तो हम लोग लिख सकते हैं एक्स प्लस टू एक्स बराबर कितना, अड़तालीस, यानी कि दो एक्स और एक्स मिलके कितना आ जाएगा, तीन एक्स बराबर कितना हो जाएगा आपका अड़तालीस, और तीन एक्स बराबर अड़तालीस यानी कि एक्स का मान कितना आ जाएगा सोलह तीन अड़तालीस। तो भैया यहाँ पर पूछ रहा था कितने सही हल किए, तो ये हमने सही माना था, ये हमने गलत माना था, तो सही कितने हल किए सोलह। अगर गलत पूछा होता तो सोलह दूनी बत्तीस हो जाता। तो यहाँ पर सही सवालों की संख्या कितनी आ गई, सोलह आ गई। ये भी बताइए कितना आसान क्वेश्चन था, नौ, बताइए इस, इससे आसान क्वेश्चन आपको रीजनिंग में कहीं मिलने वाला है ही नहीं। समझ में आ रहा है ना। तो आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, ध्यान देखिएगा, एक क्वेश्चन और है, बारह सौ व्यक्तियों का समूह जिसमें कप्तान और सिपाही दोनों हैं, बारह सौ व्यक्ति हैं जिसमें कप्तान भी हैं और सिपाही दोनों हैं, एक ट्रेन से यात्रा कर रहे हैं और प्रत्येक पंद्रह सिपाहियों पर एक कप्तान है। भाई प्रत्येक पंद्रह सिपाही पर एक कप्तान है, तो इस समूह में कितने कप्तान होंगे? एक बात बताओ, आ, प्रत्येक पंद्रह सिपाही पर कितने कप्तान हैं? एक कप्तान है। और यहाँ पर टोटल 1200 व्यक्तियों में कप्तान और सिपाही दोनों सम्मिलित हैं। तो ये एक चीज़ याद रखो, पंद्रह सिपाही पर एक कप्तान, तो कुल व्यक्तियों की संख्या ऐसे निकाल लो। अगर हम कुल व्यक्तियों की संख्या निकालेंगे तो कितनी आ जाएगी भाई? बारह सौ बटे पंद्रह कर दो अभी, बारह सौ बटे अगर आप पंद्रह कर दोगे तो इससे तो कोई काम बनने वाला नहीं है। तो यहाँ पर एक चीज़ करो, एक चीज़ ध्यान से देखो, ये समझो कि प्रत्येक पंद्रह व्यक्ति पर, पंद्रह सिपाही पर कितने व्यक्ति कप, कप्तान है? एक कप्तान है। यानी कि अगर हम टोटल व्यक्तियों की संख्या निकालें तो प्रत्येक पंद्रह सिपाही पर एक कप्तान, तो एक चीज़ समझो यहाँ पर प्रत्येक पंद्रह सिपाही पर एक कप्तान, यानी कि व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी? सोलह हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? सोलह। पंद्रह सिपाही एक कप्तान मिलकर सोलह व्यक्ति हो गए। तो एक चीज़ समझो, ये सोलह व्यक्ति हो गए, ये सोलह व्यक्ति जो है बारह सौ व्यक्तियों में आपको बांटना भी है। तो सिंपल सा फंडा है, बारह सौ डिवाइड बाई आप क्या कर दो, सोलह कर दो। अब सोलह से भाग दो इसको, सोलह सोलह सत्ते और सोलह पंचे अस्सी, यानी कि पचहत्तर आ गया। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका डी है सेवेंटी फाइव करेक्ट हो जाएगा। हमने ऐसा क्यों किया, एक चीज़ समझो भाई, कुल अगर हम बात करते हैं अलग अलग ग्रुप में बांट दो, तो भाई अलग अलग ग्रुप में बांटेंगे तो अब एक चीज़ बताओ कि पंद्रह सिपाही एक कप्तान मिलके सोलह सोलह का ग्रुप बनेगा, सोलह सोलह ग्रुप बनेगा जिसमें पंद्रह सिपाही एक कप्तान, पंद्रह सिपाही एक कप्तान होगा। और सोलह सोलह ग्रुपों को हमको टोटल कितने व्यक्तियों में बांटना है, सोलह, बारह सौ व्यक्तियों में। तो बारह सौ बटे हमने सीधे सोलह कर दिया, तो कुल इस समूह में कुल कितने कप्तान, तो एक समूह में एक कप्तान, तो यहाँ पर पचहत्तर समूह बनने हैं तो कितने कप्तान आ जाएंगे, पचहत्तर कप्तान आ जाएंगे। तो भाई आपको तरीका पता होना चाहिए, आपको आइडिया होना चाहिए आपको क्वेश्चन कैसे लगाना है। नहीं तो अभी इसी तरह क्वेश्चन आपके सामने अगर पेपर में आ जाए तो आप लोग कंफर्म है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कंफ्यूज जाते हैं, तो कंफ्यूज आपको बिल्कुल भी नहीं होना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो यार अभी तक रुके क्यों, वीडियो को लाइक तो कर दो यार, एक लाइक तो बनता ही बनता है। अब आते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ। तो आज का आखिरी क्वेश्चन देखिए आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर जो भी है क्या कह रहा है कि छात्रों के एक समूह में प्रत्येक छात्र से उतने ही पैसे लिए गए जितने इस समूह में छात्र थे। यदि कुल धन उनसठ सौ उनतीस रुपये इकट्ठा हुआ हो तो समूह में कितने छात्र थे। अब बताओ भाई, इस तरह के अगर क्वेश्चन आपके सामने आते हैं तो यहाँ पर देखो ध्यान से क्या कह रहा है कि छात्र, एक छात्र के एक समूह थे, प्रत्येक छात्र से उतने ही पैसे लिए गए जितने समूह छात्र थे। यानी कि अगर एक्स एक्स ऐसे समझो कि एक्स छात्र थे तो प्रत्येक छात्र से उतने ही पैसे लिए गए, यानी कि एक्स छात्र थे तो प्रत्येक छात्र से एक्स रुपये भी लिए गए, यानी कि अगर दस छात्र होंगे तो एक छात्र से दस रुपये भी लिए जाएंगे। तो एक्स छात्र से अगर एक्स रुपये लिए गए हैं तो इनका गुणा कर दोगे तो कुल धन, यानी कि कुल धन कितना है, उनसठ सौ उनतीस आ जाएगा। आ जाएगा नहीं आ जाएगा? तो बताओ भाई एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ गया, उनसठ सौ उनतीस आ गया। अब एक्स स्क्वायर यानी कि एक्स बराबर निकालेंगे तो उनसठ सौ उनतीस होता है किसका वर्गमूल, सेवेंटी सेवन का वर्गमूल होता है। कैसे निकालना आपको ये तो तरीका पता ही है, उनसठ उनतीस का वर्गमूल निकालने का निकाल सकते हैं ना। सेवन सेवन जा कितना जाएगा, फोर्टी नाइन जाएगा, यानी कि आपका यहाँ पर सात और सात कितना आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं, नौ से नौ गया जीरो और पाँच में से चार गया एक, यहाँ पर टू नाइन उतर जाएगा। अब देखिए सेवन टाइम्स जाएगा, सात सता उन, यहाँ पे सेवन लिखेंगे तो आप इसको करेंगे तो आपका वन जीरो टू नाइन ही आएगा। तो यहाँ पर सेवेंटी सेवन इसका वर्गमूल आ गया। या आप ये नहीं करना चाहते हैं तो आपके सामने ये ऑप्शन दिए गए हैं, तो आप किसी भी ऑप्शन को उठा करके इनका वर्गमूल निकाल सकते हो। वर्गमूल निकालने का भी तर, वर्ग निकालने का तरीका भी हमने आपको बताया बहुत ही आसानी से। जैसे मान लीजिए आपको सिक्सटी सेवन का स्क्वायर निकालना, तो सिक्सटी सेवन का स्क्वायर कैसे निकालेंगे? सिक्स का स्क्वायर कितना होता है थर्टी सिक्स, सेवन का स्क्वायर कितना होता है फोर्टी नाइन। उसके अलावा यहाँ पर एक क्रॉस लगाओ। अब छः गुणे सात गुणे दो कर दो, छः से बयालीस, बयालीस गुना चौरासी कर दो, तो यहाँ पर चौरासी कर दो, कितना आ जाएगा नाइन एट आठ छः चौदह और तीन आ जाएगा, तीन एक चार आ जाएगा, तो चौवालीस सौ नवासी सड़सठ का स्क्वायर हो गया। इसी तरह अगर आपको सेवेंटी सेवन का एक और देख लो, सेवेंटी सेवन का स्क्वायर निकालना है तो सात सते कितना होता है उनचास, सात सते कितना होता है उनचास। इसी तरह सात सते उनचास दूना कितना होता है अट्ठानवे होता है, तो यहाँ पर अट्ठानवे लिख दो। इनको हल करो भाई, नौ आठ चार बारह, नौ नौ अट्ठारह, एक उन्नीस और चार एक पाँच, देखिए उनसठ उनतीस, उनसठ उनतीस यहाँ पर आ रहा है। तो बताइए कितना आसान होता है ये करना भाई। ये तो मैंने आपको एडिशनली एडिशनल बता दिया आपको, वैसे आपका क्वेश्चन जो है यहीं तक था। तो आपको ये क्वेश्चंस कैसे लगे और इस तरीके क्वेश्चन अभी मैं और भी करवाऊंगा आपको, और जो मैं लगातार करवा रहा हूँ आपको क्वेश्चन रीजनिंग के, मैथ के, वो तो आप लोग देख ही रहे हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह के वीडियोज़ लेकर के आते रहते हैं। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अभी चलते हैं आप सबसे विदा लेने का टाइम आ गया है। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो।